नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। फाइनली आपके लिए एक बड़ा अपडेट लेकर आए हैं। कहीं ना कहीं अगर आपने बिहार post matric scholarship बाईस तेईस के लिए फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है, चाहे वो category S C S T के हैं चाहे B C E B C के लिए, आपको इस वीडियो को अंत तक देखना चाहिए। आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, क्योंकि सब लोगों का बार बार मुझे कमेंट आ रहा है, बार बार मेरे WhatsApp पे मैसेज आ रहा है कि हमें अपना bank account update करना है, या फिर उनका कमेंट आ रहा है कि हमारा बैंक अकाउंट अभी तक अपडेट नहीं हुआ, मुझे ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो कुछ लोगों का कहना है कि हमारा जो है बैंक अकाउंट हमने सब कुछ डाल दिया है लेकिन वेटिंग लिखा रहा है। हम संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे कि बैंक अकाउंट अपडेट क्यों नहीं हो रहा है, साथ में कैसे आपका पैसा आएगा आपके अकाउंट में। हम संपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। लेकिन साझा करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। हम रोजाना कुछ ना कुछ पोस्ट मैट्रिक हो चाहे किसी भी तरह के scholarship के रिगार्डिंग बड़ा अपडेट लेकर आते हैं। कोशिश करते हैं आप लोग को जो है सटीक जानकारी आपको हमारे माध्यम से मिले। अभी हम ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, जैसा कि देख सकते हैं पोस्ट मैट्रिक के P M S online dot B I H dot N I C dot in पे ऑफिशियल वेबसाइट पर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है अलग अलग कैटेगरी का दिया हुआ है, यहाँ से आप जाके लॉगिन हो सकते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि क्या कैसे करना है और कैसे क्या आखिर क्यों जो है अब जो नया रजिस्ट्रेशन ले रहा है उसमें क्यों नहीं बैंक अकाउंट ले रहा है, आखिर कैसे आपका पैसा आपके अकाउंट में आएगा। तो चलिए बिना कोई देरी के आपको समझाते हैं। मान लीजिए आप post matric scholarship के किसी भी आते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप B C B C से हैं चाहे एस टी एस सी से, मैं बी सी बी सी पे क्लिक करता हूँ। करने के बाद मैं सिंपली आपको एक डेमो समझाता हूँ। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करते हैं। जब करते हैं आपके सामने इस प्रकार का पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ आपको न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करते हैं ओके करिए। उसके बाद अब आपको हम क्लियर जो है जो चीज़ समझाना चाहते हैं वो समझिएगा। इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको समझ आएगा। हालांकि ये वीडियो को अगर आप देखते हैं तो आपका जो भी डाउट है बैंक अकाउंट से रिलेटेड, I hope कि आपका जो है डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए अगर जैसे इस पर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ओके करते हैं तो आपके सामने जो है डैशबोर्ड हो जाएगा। कुछ रजिस्ट्रेशन प्रकार जो रजिस्ट्रेशन होता है जिस तरह से उसका एक पेज खुलकर आ जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं, जहां पे नॉर्मल जो है आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपके माता का नाम, date of birth, gender, marital status, categories, home district, institute का स्टेट, इंस्टीट्यूट का डिस्ट्रिक्ट, इंस्टीट्यूट का जो है नाम, साथ में वैकल्पिक तौर पे आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, और यहाँ पे आपका आधार नंबर मांगा जाता है, आपका नाम और आधार का जो है डेट ऑफ बर्थ है वो नेक्स्ट करके आपका जो है इस प्रकार से जो है आप सबमिट कर लीजिएगा तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। लेकिन इससे पहले क्या था समझिएगा, इस इस पोर्टल पे दो बड़े चेंजेस आए हैं, बड़े अपडेट हैं। बड़े अपडेट क्या क्या हैं मैं आपको समझा देता हूं। अगर आपने तेईस चौबीस के लिए नया रजिस्ट्रेशन किया है, आपको पता है तो वो मैं बता दूं क्लियरली क्या क्या है। अगर आप तेईस अगर ये आप जो देख रहे हैं दो हज़ार तेईस के छात्र हैं, चौबीस के तेईस चौबीस के लिए फॉर्म भर रहे हैं, तो देखिए पहले था कि आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे दोनों पे वेरिफिकेशन कोड जाते थे और उससे आपको वेरीफाई करना होता था, क्योंकि अब एक दे रखा है सिर्फ, अब मोबाइल से ही करना है। दूसरा है यहाँ पे आधार के पहले यहाँ पे एक बैंक अकाउंट भी ऐड करने का ऑप्शन दिया हुआ था कि आपको बैंक अकाउंट भी देकर यहाँ पे अप्लाई अपडेट करना होता था, जो कि वो ऑप्शन हटा दिया गया है। तो अगर हटा दिया गया है और आप रजिस्ट्रेशन कर लें तो आप लोगों का क्वेश्चन आ रहा है कि आखिर कैसे हम अपना बैंक अकाउंट इसके अंदर ऐड करेंगे, तो कैसे मेरा पैसा आएगा। समझिए, आपका जो आधार कार्ड है जो डालते हैं, आपके आधार कार्ड से जो भी बैंक अकाउंट सीडिंग किया होगा उसी सीडिंग खाते में आपका पैसा चला आएगा। क्योंकि बहुत लोग छात्र छात्राएं ऐसे थे कि पिछले एकेडमिक ईयर में बैंक अकाउंट जो मैनुअली डाल रहे थे तो कभी I F S C code गलत हो जा रहा था, तो कभी जो है बैंक अकाउंट गलत, तो कभी bank account bank account holder का नाम गलत हो जा रहा था। इस मिसमैच के चक्कर में उन लोगों का पैसा फंस जा रहा था और पैसा उनके अकाउंट तक नहीं पहुंच पा रहा था। ऐसे केस में क्या किया कि पोर्टल पे अपडेट कर दिया गया कि अगर आपको जो है सीधी डी बी टी के माध्यम से आपके अकाउंट में पैसे दिए जाएंगे। तो आपको सबसे पहले अगर आप चाहते हैं कि पैसा आपको सबसे पहले आपके अकाउंट में मिले तो सबसे पहले आप अपने बैंक अकाउंट में जाके आधार सीडिंग करवा लीजिए, क्योंकि कोई भी सरकारी पैसा जो है वो आपके अकाउंट में डी बी टी के माध्यम से ही आता है। और आप आते हैं तो देखने को मिलता है यहाँ पे, जब आप आते हैं तो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे देख सकते हैं बैंक डिटेल्स। हालांकि अगर आपका किसी भी कारण से अपडेट करना चाहते हैं बैंक डिटेल्स, सिंपली आप इस बैंक डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। जब क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज खुलकर आ जाएगा। याद रखिएगा यहाँ पे उसी लोगों का बैंक डिटेल्स अपडेट होगा जिन लोगों का रिजेक्ट हो चुका है। अब आप सोच रहे होंगे रिजेक्ट किन लोगों का हुआ होगा, तो रिजेक्ट वैसे लोगों का हुआ होगा जो कि इससे पहले, ये सेकेंड टर्म है जो कि लोगों को दिया गया दूसरा मौका फॉर्म भरने का। जो लोग इससे फर्स्ट टाइम जो डेट आया था एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस के लिए, तो उसमें क्या था कि रजिस्ट्रेशन करते समय उनका bank account number, I F S C code सब भी लिया गया था, लेकिन इस बार जो है नहीं लिया जा रहा है। सेकेंड जो मौका दिया गया, दूसरी बार जो मौका दिया गया है उसमें ऐसा कोई भी तरह का जो है बैंक अकाउंट नहीं लिया जा रहा है। इस बार सीधा आपके अकाउंट से जो भी बैंक अकाउंट से सीडेड होंगे आधार कार्ड, वो सीधा वो बैंक अकाउंट पे आपके पैसे चले जाएंगे। तो अब रही बात की जो है इससे पिछले बार जिन लोगों का बैंक अकाउंट रिजेक्ट हो गया है या फिर किसी कारण से उनका जो है दिक्कत आ गया है, तो उन लोगों को याद रहे यहाँ पे ऑप्शन देगा, वो अपने पोर्टल पे लॉगिन करके जाके चेकआउट कर लीजिएगा, उनको यहाँ पे अपडेट करने का एक ऑप्शन दिया जाएगा या फिर दे दिया गया है। हालांकि इसके रिगार्डिंग हमने वीडियो बना दिया है कि अगर आपका रिजेक्ट हो गया है या फिर डी बी टी लिंक नहीं है, इसी कारण से अगर आपका जो है वहाँ पर दिखा रहा है रिजेक्ट, तो आप यहाँ पर आके अपडेट कर पाएंगे इस डिटेल पर क्लिक करके। लेकिन जिन लोगों को नया दूसरा मौका दिया गया था, जिन लोगों ने अभी अभी नया रजिस्ट्रेशन करके जो है फॉर्म को भरा है, तो उन लोगों को पता ही है कि उन लोगों को बैंक अकाउंट अपडेट करने का जो है बैंक अकाउंट रजिस्ट्रेशन में ले ही नहीं रहा, यानी कि पूरे फॉर्म को रजिस्ट्रेशन से लेके फॉर्म को फाइनल सबमिट करने तक उनका बैंक अकाउंट नहीं ले रहा है। तो ये है कि आपके बैंक अकाउंट में जो है आधार सीडेड किया हुआ है, तो उसी सीडेड बैंक अकाउंट पे आपका पैसा सीधा आएगा पी एफ एम एस के माध्यम से। तो ये बात आप समझ गए होंगे। अगर आपका इस तरह का इशू आ रहा है, ये वेटिंग टाइप का है, अगर आपने नया ही हाल में ही रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को फाइनल सबमिट किया है, कुछ लोगों का कमेंट आता है कि पंद्रह दिन से अपडेट नहीं हुआ है मेरा, तो कुछ लोगों का कहना है कि चार महीने से नहीं हुआ। तो ये अगर वेटिंग वाला अगर इस ये झमेला है तो आप टेंशन बिल्कुल मुक्त हो जाएं। आप जाके स्टेटस चेक कर लीजिए कि आपका जो है आधार सीडिंग किया हुआ है या नहीं, कौन सा बैंक सीडिंग किया हुआ है। अगर आपके बैंक अकाउंट में आधार सीडिंग किया हुआ है तो आप निश्चिंत रहिए, जब भी पोर्टल जो है अपडेट होगा तो सबसे पहले आपका वो भी जिस तरह से ये वेरीफाई उस तरह से ये भी वेरीफाई हो जाएगा। आमतौर पे आप लोग का क्वेश्चन रहता है कि वेटिंग लिखा रहा है कब वेरीफाई होगा, तो टेंशन नहीं लीजिए, पोर्टल थोड़ा स्लो चल रहा है, पोर्टल पे जितने भी अपडेट हैं बिल्कुल स्लो हैं। आप समझ जाइए कि पोर्टल पे जो नया डेट चेंज हुआ था इकतीस बारह तक जो डेट रखा गया वो अभी तक अपडेट नहीं किया गया है, तो ये कहाँ से होगा। लेकिन हाँ, इकतीस बारह दो हज़ार तेईस के बाद बहुत सारे चीज़ तेज़ी से अपडेट होंगे और आपको बहुत सारा अपडेट आपके पोर्टल पर देखने को मिलेगा। उम्मीद करते हैं हमने जितने भी बात बताए हैं आपको सही लगेंगे, कहीं ना कहीं हमारा ये अपडेट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा।